अस्सलाम वालेकुम Zulakha ki Duniya में वेलकम है। देखिए ये मैं karela ka Podha लगाई हूँ बीज से। मैं डायरेक्ट ये पॉट में ही बीज लगा दी थी। देखिए ये निकल गई है, लेकिन घनी घनी निकली है। तो मैं सोच रही हूँ कि इसे थोड़ा हटा दूँ, जहाँ जहाँ घनी है उस सबको हटाकर वो ग्रो बैग में मैं लगा दूँगी। देखिए घनी घनी निकल गई है, तो इसे देखिए इसे हटा दूँगी इस तरह से खुरपी से, ताकि इसकी जड़ डिस्टर्ब ना हो। इस तरह से मैं ये ग्रो बैग में इसे लगा दे रही हूँ। देखिए इस तरह से लगा दी हूँ। और भी घनी है जहाँ जहाँ वहाँ से भी निकाल कर मैं लगा दूँगी, ताकि इसमें और सब पौधा अच्छे से फैलने की जगह मिलेगी, तो ग्रोथ अच्छी होगी। देखिए इस तरह से इसमें इस ग्रो बैग में मैं तीन पौधा लगाऊंगी। इस तरह से करके हल्के हल्के दाब देना है, ज़्यादा कस के उसकी रूट ख़राब हो जाएगी, ज़्यादा कस के नहीं दाबना है। देखिए इस तरह से इसे भी मैं निकाल ले रही हूँ, जहाँ एकदम सटी सटी है, बाकी सभी को ग्रोथ होने में आसानी होगी। देखिए ये तीन पौधा इसमें ग्रो बैग में मैं लगा दी हूँ। इस तरह से इसमें अच्छे से चलेगी। अब बाकी वो सब कंटेनर में जो है तो उसको भी फैलने की अच्छे से जगह मिल जाएगी। देखिए मैं डायरेक्ट बीज से ही इसे लगा दी थी, तो ये निकल गई है अच्छे से। अभी कोई कोई छोटी छोटी है वो भी बड़ी हो जाएगी। अब अच्छे से फैल से ये चलेगी। अब देखिए इतनी बड़ी हो गई है, तो मैं इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डालने जा रही हूँ। देखिए ये वर्मी कंपोस्ट को मैं एक दो दिन पहले इसे रख दी थी पानी में, तो इसकी ये अरक निकल गई है अच्छे से। अब इसे मैं उसमें डालूँगी ताकि उसकी पौधे का ग्रोथ बढ़ेगी। देखिए आधा डब्बे मैं ली हूँ और आधा डब्बा इसमें पानी डालूँगी और तब इसमें डालूँगी।
देखिए ये वर्मी कंपोस्ट का है, ये लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं डाल दे रही हूँ ताकि इसकी डायरेक्ट जड़ में जाएगी। अभी बहुत छोटी है इसलिए अभी कोई भी खाद मैं नहीं डाल रही हूँ। और ये डालने से इसकी रूट मजबूत होगी और ग्रोथ भी अच्छी हो जाएगी। ये वर्मी कंपोस्ट में भी डाल दे रही हूँ। और ये तो अभी मिट्टी एकदम मिट्टी सूखी हुई है तो इसमें और पानी, सादा पानी मैं डालूँगी। अच्छे से ये ग्रो बैग को मिट्टी को भिंगा दूँगी और इसे भी एक साइड में रख दूँगी। देखिए इस तरह से अभी ये मैं डायरेक्ट बीज से ही लगाई थी तो बहुत अच्छे से ये निकल गई है। और इस जब बड़ी होगी तो इसकी अपडेट भी मैं दिखाऊंगी इसी वीडियो में, देखिएगा। ये जब बड़ी हो जाएगी तो मैं दिखाऊंगी। देखिए ये ग्रो बैग इधर रख दी हूँ। इस तरह से थोड़ा दाब दे रही हूँ, पानी डालने से थोड़ा ये हो गई है। इसके लिए मैं यहाँ पर मचान बनाई हूँ। जब ये बड़ी होगी तो ऊपर चढ़ेगी, दिखाती हूँ। देखिए ये मचान मैं बनाई हूँ, ये बांस लगाकर और ये दीवार में लगा दी हूँ। इधर बांस लगाकर, देखिए ये डब्बे में बांस लगाकर और इस तरह से ही कर कर और इसमें रख दी हूँ। और जब बड़ी होगी तो उसी के ऊपर चढ़ेगी, फैलेगी तो karela मुझे मिलेगी। इस तरह से आप लोग भी ऐसा ढाट बना लीजिए और करेले के लिए जब ये अभी तो छोटी है, थोड़ा बड़ी होगी तब ऊपर चढ़ेगी। रस्सी के सहायता से मैं इसे ऊपर चढ़ाऊंगी, रस्सी बांध दूंगी, रस्सी के ज़रिए वो ऊपर चढ़ जाएगी। देखिए बीज से इसकी पौध मैं नहीं लगाई हूँ, अलग से बीज नहीं लगाई हूँ, मैं डायरेक्ट ही बीज को इसमें लगा दी थी। देखिए कितने अच्छे से निकल गई है, इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी है।
इस तरह से आप लोग भी लगाइए तो करेले के ग्रोथ भी अच्छी होगी, अच्छी। देखिए ये मैं दिखा रही हूँ कुछ दिन का बाद का। देखिए इसमें करेला होने लगी है। देखिए अभी छोटी छोटी करेला है, फूल है। देखिए मैं दिखाती हूँ। देखिए एक इधर बड़ी है, एक छोटी है, बाकी सारा फूल बहुत ज़्यादा हो रही है। इसमें बहुत ज़्यादा करेला मुझे मिलेगी। जब हार्वेस्टिंग करूँगी तो दिखाऊँगी। देखिए आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी तो मुझे लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।